हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो financial management जो एक सब्जेक्ट आपके लिए कंपलसरी सब्जेक्ट है, इसके ऊपर कैसे पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, ऑलरेडी मैंने काफी वीडियो बना रखे हैं कि पहले आप ये चैप्टर करिए फिर ये चैप्टर करिए, लेकिन टाइम के अकॉर्डिंग मैं उसको थोड़ा सा और शॉर्ट करने की कोशिश करता हूं कि किसमें से हंड्रेड परसेंट एग्जाम आएंगे ही आएंगे। तो लास्ट तक देखिए वीडियो, आपको सारी डिटेल जानकारी दे दूंगा और कौन से चैप्टर आपको पहले कर लेना चाहिए इसके अंदर वो भी जानकारी आपको मिल जाएगी इसमें। तो सर हमारा बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है सर, लेकिन अगर हम नहीं पढ़ते हैं तो यही सिलेबस बहुत बड़ा बन जाता है हमारे लिए, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आपको जो चैप्टर करना चाहिए दैट इज लीवरेज, ठीक है सर। अगर आपके पास पूरी क्लासेस प्रॉपर फॉर्मेट में है, पूरी क्लासेस अगर आपके पास प्रॉपर फॉर्मेट की बात कर रहा हूं, जैसे हमने एप्लीकेशन पे पूरी क्लासेस अरेंज की हुई है, तो उस फॉर्मेट में अगर आपके पास है क्लासेस तो इसके अंदर आपको ज्यादा टाइम नहीं लगना सर। आप इस चैप्टर को मात्र थ्री डेज में खत्म कर पाओगे। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो क्लासेस को तो वहां पे आपके नंबर ऑफ क्लासेस ज्यादा हो सकता है और मे बी आपको वीडियो ढूंढने में शायद दिक्कत हो, वैसे प्लेलिस्ट बना रखी है तो वहां पे आपका टाइम आपके अकॉर्डिंग रहता है क्योंकि वहां पे डिस्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा है। इसके बाद आपको करना है सर लीवरेज के बाद cost of capital, cost of capital. Sir leverage में से भी हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आना है। मैं वो चैप्टर पहले बोल रहा हूं करने को जिसमें से क्वेश्चन आता है। इसके अंदर आपको फोर डेज लगेंगे, इसके अंदर आपको चार दिन लगेंगे, ठीक है। इस चैप्टर को आप पहले करिए। इसके बाद आपको उठाना है sir that is EBIT, EBIT, EBIT EPS analysis. Sir इसके अंदर अगर आप ढंग से ठीक से करते हो तो मैक्स टू मैक्स जो टाइम लगना है ना वो टू डेज मैक्सिमम टाइम कह रहा हूं, अगर आप पढ़ के चल रहे हो तो। तो आपका ये जो है टोटल सात और दो नौ दिन में खत्म हो जाते हैं और हमारे पास देखा जाए तो ज्यादा समय नहीं बचा है। दिसंबर के पंद्रह दिन और दस पच्चीस दिन बचे हैं। उसी के हिसाब से मुझे सारे चीजें आपका सिनेरियो बताना हो। अगले पॉइंट्स पे चलें हम। इसके बाद आपको करना चाहिए सर डिविडेंड।
डिविडेंड पॉलिसी। मैं चैप्टर को उस सीक्वेंस में लिख रहा हूं यहां पे जो कि आपका स्मूथली होता जाए और एक दूसरे पे फर्क भी ना पड़े और बहुत अच्छे से हो जाए। डिविडेंड पॉलिसी सर कितना टाइम लगना चाहिए? मात्र टू टू थ्री डेज, और इसमें से पंद्रह से उन्नीस नंबर का क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। तो ये तो मैं कहूंगा एक तरीके से आपके लिए जैकपॉट है। लेकिन हाँ, ये चैप्टर आपको तभी समझ में आएगा जो कि यूनिट नंबर चार का होता है, ये ये तभी समझ में आएगा जब ये तीनों कर लोगे, ठीक है। तो आप देख के चलो इस पूरे इस तीन चैप्टर में से बीस नंबर का क्वेश्चन, इसमें पंद्रह, पैंतीस नंबर खत्म हो जाते हैं। समय कितना लगा सर? चार और तीन सात, दो नौ और तीन बारह, यानी बारह से पंद्रह दिन में भी बच्चा बहुत एक अच्छा नंबर निकाल पा रहा है इसके अंदर। इसके बाद आपको करना है सर कुछ chapter, that is value of firm. Value of firm, आप ना वैल्यू ऑफ फर्म डिविडेंड बाद में इसको इंटरचेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, इसमें से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। हालांकि ये जो होता है वो यूनिट नंबर एक थ्री का पार्ट माना जाता है। ये सारे चैप्टर यूनिट थ्री है और यूनिट फोर है, ठीक है सर। इसके बाद क्या करना है सर? आपके बाद वर्किंग कैपिटल, या इसके बाद आपको करना चाहिए sir operating cycle. Operating cycle sir इसमें समय नहीं बताया आपने सर, इसके अंदर टाइम आपका लग जाएगा थ्री डेज, क्योंकि इसके अंदर आपके अलग-अलग अप्रोचेज है, traditional approach, net income approach, net operating approach और एमएम अप्रोच। तो तीन दिन लग जाएंगे आपको समझने में, ठीक है। इसके बाद आपका ऑपरेटिंग साइकिल सिर्फ और सिर्फ वन डे, एक दिन से ज्यादा का चैप्टर ही नहीं और ज्यादा क्वेश्चंस भी नहीं है, लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है ये। ये यूनिट नंबर पांच है। तो आप देखेंगे इसके बाद और कौन सा चैप्टर है। इसके बाद जैसे हम नंबरिंग की बात करते हैं तो इसके बाद जो चैप्टर आपको पिक करना है that is working capital. Working capital sir, working capital कितने टाइम में हो जाना चाहिए? दैट इज वर्किंग कैपिटल आपका टू डेज में आराम से होगा, आराम से टू डेज में जब सारे क्वेश्चंस कर लोगे। और आप जब करो ना, पढ़ो ना, तो आपके पास किताब होना बहुत जरूरी है, चाहे प्रोग्राम के हो चाहे ऑनर्स के हो, बुक्स होना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास बुक्स नहीं है तो आप मान के चलो जो हमने टारगेट ये सेट किया है नेवर अचीव। तो बुक्स होना चाहिए, चाहे कितनी भी पुरानी बुक हो चलेगा। बुक का नाम मैं बता देता हूं आपको, दैट इज बुक कौन सा है हमारा, ये बुक है आरपी रस्तोगी, ऑनर्स का अलग है और प्रोग्राम का अलग है। इसके साथ साथ आपको प्रैक्टिस करने के लिए टेन ईयर भी चाहिए।
टेन ईयर के अंदर सारे क्वेश्चन मैंने एकदम बुक के फॉर्मेट के। कुछ बच्चों का कहना है कि सर मैं अगर सिर्फ टेन ईयर करके जाता हूँ तो क्या मैं पास आउट हो जाऊँगा? मेरा कहना है कि अगर आप टेन ईयर करके जाते हैं तो मैं आपको इतना बिल्कुल बोल सकता हूँ कि आपके मार्क्स उम्मीद से अच्छे आ सकते हैं, लेकिन मैं बुक्स और टेन ईयर रिकमेंडेशन सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कह रहा हूँ ताकि आपको एग्जाम में रुकना ना पड़े। बाकी आप टेन ईयर भी सिर्फ करते हैं क्योंकि टेन ईयर में मैंने पूरा बुक के फॉर्मेट से बनाया हुआ है, पूरा का पूरा। आपको शिवदास का टेन ईयर मिल जाएगा नियर बाय, और latest ten year latest paper के साथ अमेंडेड है, ठीक है। बाकी मैं पहले प्रायोरिटी बुक को दूँगा क्योंकि हम यहाँ पढ़ रहे हैं, सिर्फ पास होने से मतलब नहीं है। इसके बाद आपको उठाना चाहिए sir that is capital budgeting last में, ठीक है। इसके बाद हम लेंगे कैपिटल बजटिंग, ठीक है ना। इसके अंदर सर बहुत टाइम लग सकता है, इसके अंदर मैं कहूँ तो टेन डेज भी लग सकते हैं आपके, दस दिन भी लग सकते हैं, ठीक है ना, दस दिन भी लग सकते हैं। तो दैट इज अगर डेज काउंट करें तो चार और तीन सात और दो नौ और तीन बारह और एक तेरह और तीन सोलह, सोलह और दस छब्बीस और दो अट्ठाईस। टोटल हमारा करिकुलम जो बना वो अट्ठाईस से तीस दिन का बना हमारा। और I know कि एग्जाम आपके जैन में है, दिसंबर एंड में है, तो आपके पास इतना समय जरूर मिल रहा होगा, लेकिन बीच में जो एग्जाम है आप उस एग्जाम के भी प्रिपरेशन करोगे, तो आप कैपिटल बजटिंग जितना ज्यादा फास्ट कर पाओ करोगे। इन सभी चैप्टर में से कुछ एक चैप्टर्स मैं मार्क कर देता हूं जिसमें से शायद क्वेश्चन ना पूछा जाए, जैसे कि ये आता है क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि छोड़ देना है, ना पूछा जाए। बाकी सभी चैप्टर जो मैंने लिखे हैं यहाँ सभी में से एग्जामिनर कुछ ना कुछ क्वेश्चंस पूछेगा, और इनफैक्ट इनमें से भी पूछेगा जो क्रॉस लगाए हैं। इसके बाद दो तीन चैप्टर ऐसे बच जाते हैं जिसमें से एग्जामिनर बहुत रेयर क्वेश्चन पूछता है, जैसे कि रिसीवेबल मैनेजमेंट, जैसे कि कैश मैनेजमेंट और जैसे कि इन्वेंट्री। ये तीन चैप्टर वो हैं जिसमें से एग्जामिनर का ज्यादा से ज्यादा फोकस्ड होता है यहां से आपका थ्योरी पूछना, ठीक है ना। तो जो पहला क्वेश्चन आएगा आपका, फर्स्ट एक चैप्टर रह गया दैट इज पीवीआर, ठीक है, वो हम थ्योरी के अंदर कवर करेंगे। तो जो पहला क्वेश्चन बनेगा आपका, फर्स्ट क्वेश्चन, आप ब्लूप्रिंट देख लीजिए, जो फर्स्ट क्वेश्चन बनेगा आपका, फर्स्ट क्वेश्चन दैट इज आपका थ्योरी और प्लस जो आपका, अ, चैप्टर है टाइम वैल्यू ऑफ मनी को लेके बनेगा। दूसरा, इसके और में भी यही रहेंगे। दूसरा क्वेश्चन जो बनेगा आपका दैट इज बनेगा आपका कहां से, कैपिटल बजटिंग। जो तीसरा क्वेश्चन आपका बनेगा that is unit number three से बनेगा, दैट इज आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल।
या फिर आपका लीवरेज या फिर आपका ईबीआईटी या फिर आपका वैल्यू ऑफ फर्म। और जो क्वेश्चन नंबर चार बनने वाला है ना आपका, दैट इज आपका बनेगा डिविडेंड में से, ठीक है। और इसी के क्वेश्चन नंबर जो पाँच होगा इसमें से थोड़े से ये चैप्टर भी मिक्स होंगे, डिविडेंड और थोड़ा सा ये पार्ट, ठीक है। क्वेश्चन पाँच जो बनेगा दैट इज बनेगा वर्किंग कैपिटल, ऑपरेटिंग साइकिल, ये हो गया प्रैक्टिकल। इसी के और में थ्योरी रहेगा जो कि बाकी के चैप्टर रह गए, चाहे इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो, कैश मैनेजमेंट हो या रिसीवेबल मैनेजमेंट। तो ये ब्लूप्रिंट आपके एग्जाम का एफएम का रहने वाला है। पहला क्वेश्चन थ्योरी, सर बहुत बच्चों का कहना है सर थ्योरी कितने मार्क्स का होगा। हर क्वेश्चंस के साथ आपको थ्योरी देखने को मिलेगा ऑप्शन में। जैसे सपोज करो आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल का एक पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आया, उसके ऑप्शन में और में शायद ऐसा हो सकता है कि वैल्यू ऑफ फर्म का आपका दस नंबर का थ्योरी हो और पाँच नंबर का एक छोटा सा लीवरेज का प्रैक्टिकल दे दे। तो थ्योरी आपको पूरे पेपर में मिलेगा, लेकिन इसका थ्योरी वो थ्योरी नहीं है जैसे कि आप नॉर्मली लिख देते हो अपने लैंग्वेज में, थोड़ी टिपिकल होते हैं और वो सारे थ्योरी डिपेंड करेगा प्रैक्टिकल जजमेंट पे आपके। तो प्रैक्टिकल अगर नहीं आता तो थ्योरी आपको बहुत रेयर चांस है कि आपका आएगा थ्योरी, ठीक है। तो ये सारा का सारा आपका इस हिसाब से रहने वाला है। तो ये पूरा का पूरा financial management का पूरा एक स्टडी और एक बोल लो स्ट्रेटेजी जो कि आपको फॉलो करके चलना है। इसके साथ साथ आप पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए सर, मैं बता देता हूं। सबसे पहले आप अगर यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं मेरे से, तो यूट्यूब के ऊपर सारी वीडियोस अभी धीरे-धीरे प्लस धीरे-धीरे मैं कोशिश कर रहा हूं डेली डालूं। जो बच्चे एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हैं, एप्लीकेशन पे मैंने क्या किया हुआ है, सभी बच्चों को लगभग लगभग ऑल क्लासेस अभी कैपिटल बस्टिंग लाइव क्लास में चल रहा है उसके अंदर, ठीक है ना। बाकी सारे चैप्टर्स खत्म हो गए हैं। अब सर यूट्यूब और एप्लीकेशन की हम बात करें तो दोनों में फर्क कुछ भी नहीं है, कंटेंट वही है, क्लासेस वही है, लेटेस्ट क्लास है। लेकिन यूट्यूब पे जो लास्ट ईयर भी क्लासेस हुई थी वो वीडियो भी पड़ी हुई है, क्योंकि कुछ बाहर के बच्चे वो भी देख रहे हैं। मैंने कई बार क्या करा, वीडियो को अनलिस्टेड कर दिया या प्राइवेट कर दिया या हटा दिया, तो कमेंट आने लग गए बच्चों के, सर ये वाली वीडियो क्यों हटा दी, हम तो देख रहे थे। तो मेरे पास एक मजबूरी है कि मैं पुरानी वाली वीडियो को भी नहीं हटा सकता और नई वाली वीडियो को भी नहीं हटा सकता। लेकिन हाँ, एप्लीकेशन के अंदर पुरानी और नई नहीं, बिल्कुल लेटेस्ट और सीक्वेंस से डला हुआ है। तो सबसे पहले यूट्यूब पे आप जब पढ़ रहे हो तो कोशिश करिएगा जो नई वीडियो है डेट के हिसाब से देखिए, उसी के अकॉर्डिंग आप पढ़ना चालू करें।
पुरानी वाली वीडियो और नई वाली, जैसे मान लो लीवरेज के मैंने पाँच पार्ट नई में करवाए हैं और दो पार्ट पुराने में कराए हैं, तो हुआ क्या बच्चों के साथ कि पाँच एक दो तीन चार पाँच पार्ट कर लिए और छठा और सातवां पुराना देख लिया। ये पाँच पार्ट करते ही सब कुछ समझ में आ रहा था और छठा और सातवां पुराना देख लिया, जिससे बच्चा कंफ्यूज हो गया, ये क्या हो गया मेरे साथ, वो तो समझ में आ रहा था, इसमें थोड़ी सी कॉन्सेप्ट अलग सा नजर आ रहा है। तो ये दिक्कत फेस करना पड़ रहा है। तो मैं कहूँगा लेटेस्ट क्लास देखें, पुरानी क्लासेस ना देखें, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। दूसरी चीज, आप कितना डेडिकेटेड हैं, कितना कॉन्सेंट्रेट है, कितना फोकस्ड है, वो आप अच्छे से जानते होंगे कि कितने टाइम तक आपका माइंड डाइवर्ट नहीं होता, कितनी देर आप लेट के पढ़ते हैं, कितनी देर आप बैठ के पढ़ते हैं, कितनी देर आप पढ़ते के साथ साथ लिखते भी हैं, ये सारी बातें आपको पता होगा। एप्लीकेशन पे आपको एक तो लाइव क्लास मिलेगा टिल एग्जाम तक, प्लस जो भी क्लास नोट्स होते हैं वो मिल जाते हैं, प्लस आपके डाउट सॉल्विंग अलग से नंबर दिया जाता है, प्लस आपके सारे वीडियोस कौन से, अगर दस घंटे की, क्योंकि मैंने पहले ही बोल चुका हूं कि हमने तीस घंटे का क्लासेस बनाया हुआ है जिसके अंदर पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट है, ठीक है। तो जिन बच्चों को एप्लीकेशन पे ज्वाइन करना है, डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपका नंबर गिवन है, कॉन्टैक्ट करके ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, बस कंडीशन एक है, कसम खाइए अपने आप से कि आप जो क्लास देखेंगे वो आप पूरे डेडिकेशन के साथ सिर्फ क्लास पे फोकस करेंगे, तो आपको यूट्यूब पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बस यही बताना था। ये पूरी की पूरी हमारे financial management का एक स्ट्रेटेजी है जिसको आपको फॉलो करना है और एग्जाम तक फॉलो करिए। जो जॉब वगैरह है वो सारी चीजें थोड़े टाइम के लिए आप स्लो या क्विट करिए और आप इस पे फोकस करिए। अगर ये सारी चीजें करते हैं तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएँगे। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। पच्चीस दिन में आपका सिलेबस कैसे कंप्लीट होगा, मैंने थोड़ा सा टेंटेटिव आपको आइडिया बता दिया कि पच्चीस से अट्ठाईस दिन में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।